इस वक्की बड़ी ख़वर आपको बता दें, C.A. पर नोटिफिकेशन जल जारी हो सकता है, केंद्र सरकार नोटिफिकेशन को जारी कर सकती है लोगसभा चुनाब से पहले ये नोटिफिकेशन काफी है माना जा रहा है माना जा रहा है कि राब मंदिर के बाद BGP सरकार का अगला दाव नागरिकता कानून ही होगा C.A. की मोदी सरकार ने साल 2020 में संसत से पारित करवाया था उस दोरान देशभर में इस कानून के खिलाब व्यापक आंदोलन भी हुए थे और अभी भी कई मुस्लिम धर्गुरों की तरफ से C.A. को लेकर बयान सामने आ रहे हैं लेकिन बड़ी खाबर यही है कि C.A. पर नोटिफिकेशन जल जारी हो सकता है C.A. आखिर है क्या? दरसल सिटिजन अमेंडमेंट अक्ट नागरिकता देने का कानून है पड़ोसी देशों से आने वाले अल्ग संख्यकों को नागरिकता देने का कानून है पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बंगलादेश से आने वालों पर यह लागू होता है छे धर्म के लोगों को नागरिकता C.A. के तहत मिल सकती है जिसमें ये धर्म है, हिंदू, सिक, इसाई, बोथ, जैन, पार्सियों को नागरिकता देने का ये कानून बनाया गया है 2014 से पहले पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बंगलादेश से आने अग्ध संख्यकों पर भी यह लागू होता है C.A. पर नोटिफिकेशन जल जारी हो सकता है, बड़ी खबर ये है, सूत्रों के हवाले से जो जानकारी सामने आ रही है कि आज ही केंद सरकार C.A. पर नोटिफिकेशन जारी कर सकती है इसको लेकर जबदस राजलीती भी हुई है, कई विरोधी पार्टियों ने, विपक्षी पार्टियों ने इसका विरोध भी किया है और मम्ता सरकार ने साफतोर पर कह दिया है कि परश्चिम मंगाल में C.A. वो लागू नहीं होने देंगी तो C.A. का विरोध भी लगातार किया जा रहा है, लेकिन विरोध के कारण क्यूं है, मुसल्मान क्यूं इसके खिलाफ है, उसके बारे में आपको जानकारी देते हैं मुसलिम समाज के लोग कह रहे हैं कि C.A. का वो विरोध कर रहे हैं मुसल्मानों को C.A. के बाहर रखने का विरोध उनकी तरफ से किया जा रहा है और समानता के अधिकार के खिलाफ C.A. है ये मुसलिम संगठन लगातार कह रहे हैं कई इसको लेकर विरोध प्रदर्शन हुए है कई कई महीनों तक प्रदर्शन हुए है शाहिनबाग का प्रदर्शन भी हमें याद है और इसके इलावा कई राज्यों के कई शहरों में ये प्रदर्शन देखे गए थे और अब आखिरकार मुस्लिम सगटनु की तरह से बयान तो ये दिये जा रहे हैं लेकिन केंद्र सरकार आज ही इसको लेकर नोटिफिकेशन जारी कर सकती है तो बड़ी खबर इस वक्त यही आ रही है कि सीए को लेकर आज नोटिफिकेशन जारी हो सकता है लगातार यह अटकले लगाई जा रही ही थी कि केंद्र सरकार चुनाव से पहले नोटिफिकेशन जारी कर सकती है और अब आखिरकार आज को लेकर ये बात कही जा रही है कि आज ये नोटिफिकेशन जारी हो सकता है तो मुसलिम संगटनों की तरफ से मुसलिम धर्मगुरों की तरफ से लगातार बयान भी सामने आ रहे हैं हमने देखे है कि कई बयान जिसमें कहा गया कि बकाइदा आपने पेपर्स को ठीक कर ले और ये लगातार कहा जा रहा था कि कागज नहीं दिखाएंगे। बिल्कुल यहाँ पर C.A. को लेकर जो लगातार ये कहा जा रहा है कि C.A. मुस्लिम संगठन उनका कहना है कि उनके खिलाफ है ऐसे में अब इसको लेकर C.A. का सबसे जादा इंपक्त कहा होगा वो आपको बताते हैं बंगाल की 42 सीटों पर इसका असर हो सकता है असम की 14 लोग एक बड़ा गेम चेंजर साबित हो सकता है बंगाल और असम की इन 42 और 14 लोग सबा सीटों पर तो जाहिर तोर पर मुस्लिम संगठनों की तरफ से और इसके साथ-साथ जो बंगाल सरकार लगातार इसका विरोध कर रही है उसका इंपक्त भी आप समझ सकते हैं क्योंकि बंगाल में ममता सरकार लगातार इसका विरोध कर रही है ममता बैनर्जी ने साफ कर दिया है कि वो C.E.A. को बंगाल में लागू नहीं होने देंगी लेकिन जब नोटिफिकेशन जारी होगा पूरे देश में लागू होगा तो बंगाल भी उससे छूटा नहीं रह सकता है तो केंद सरकार की तरफ से आज नोटिफिकेशन जारी हो सकता है और इसके अलावा कई राज्यों में इसका असर साफ तर पर देखने को मिलेगा जिसमें असम और बंगाल सबस्यादा है मैं आज एक तरफ C.E.A. को लेकर नोटिफिकेशन जारी करने की तयारी में है तो वह जिदों को हमसे छीनने की कोशिश की जा रही है शरीयत पर हमल ना करे यूनिफार्म सिविल कोट की बात की जा रही है C.E.A. के खानून के रून्स को बना कर हमको हमारे मुलक में कागस दिखाने पर मजबूर किया जाएगा पार्लिमेंट में आपने देखा कि हमने खड़े होकर का C.E.A. का खानून नहीं मानते मैंने उस खानून को फाड़ दिया दूसरे भी फाड़ सकते थे नहीं फाड़े तो C.E.A. को लेकर बार-बार ये कहा जा रहा है बार-बार ये मुसलिम संगठनों की तरफ से भ्रम फैलाये जा रहे हैं कि C.E.A. के तैज जिनके पास कागज नहीं होंगे ये मुसलमानों के खिलाफ है लेकिन इसके साथ-साथ ये साफतोर पर इसमें कहा गया है कि अगर आपके पास कागज सही है तो आपको इस देश से कोई नहीं निकाल सकता है लेकिन बार-बार मुसलमानों के बीच में ये भ्रम फैलाया जा रहा है उरुसी कड़ी में अजुतिन ओवेसी के बयान भी लगातार सामने आ रहे हैं इसके अलावा मुस्लिम संगठन इसको लेकर कई बार विरोध प्रदर्शन कर चुके हैं सड़के तक बंद कर दी गई थी इस विरोध प्रदर्शन के चलते हैं प्रदर्शन के स्वर अलग अलग जगा से विरोध के स्वर देखने को मिल रहे थे लेकिन अब ये साफ तोर पर कर दिया गया है कि सीए का नोटिफिकेशन आज जारी हो सकता है चुनाव से पहले गी नोटिफिकेशन केंद सरकार जारी कर सकती है और इस मामले पर All India Muslim Personal Law Board के प्रवक्ता कासिम रसूल इल्यास ने कहा कि मुसल्मानों का नाम क्यों नहीं है इसके अंदर इसको लेकर उन्होंने सवाल उठाए क्या इस बार भी कुछ ऐसा होगा क्या देखे सिये के कानून के खिलाफ जो हमने परदर्शन किये थे उसकी बहुत बुनियादी बात ये थी कि वो एक डिस्क्रिमिंटी कानून है हमें इस पर कोई इतराज नहीं है कि पाकिस्तान से बंगलादेश से अफ़गानिस्तान से जो भी आदमी पीडित हो वो अपिस यहां है और यहां पर हुआन।